श्री राधे श्याम छे अक्टूबर दो हजार चौबिस रविवार को शारदिय नवरात्र का चौथा दिन है चौथा नवरात्र है और इस दिन ब्रज के जो चार सिद्ध महात्मा हैं सूर्य कुंड के सिद्ध श्री मदसूद अदाज बाबाजी महाराज रणवारी के सिद्ध श्री किष्ण दाज बाबाजी महाराज कामवन के जै किष्ण दाज बाबाजी महाराज और गोवरधन मानसी गंगा के श्री किष्ण दाज बाबाजी महाराज ये चार प्राचीन सिद्ध बाबा कही जाते हैं तो उनमें जो गोवर्धन मानसी गंगा के सिद्ध श्री किष्ण दास बाबा जी है तो उनका चतुर्थी को तिरो भाव सब रहता है तो ये महापूरुष ब्रज की निधी है ब्रज के भक्त में भी इनका चरित्र वरनित है और अपनी द्वारा भी आप निकालेंगे तो गोवर्धन के सिद्ध श्री किष्ण दास बाबा ऐसा करके तो भक्त माल में इनका चरित्र कहा जा चुका है तो ये चरित्र निकल करके आएगा तो जो भी सिद्ध महापुरुषों की ठिति होती है उस जिन उनका इस्मन करना चाहिए आरती हो रही है तो आरती के बाद उन सिद्ध वावा की जै बोलनी चाहिए अगर ग्रंथ है तो उनका चरित्र पाट करना चाहिए अथवा यूट्यूब से निकाल करके चरित्र सुनना चाहिए यही उन संत की तिरोभावति थी मनाने का तरीका होता है और तिरोभाव महसव का अर्थ क्या होता है वे महापुरुषों जिन धरा को त्याक करके गए लेकर अपने सिद्ध स्वरुक में वो युगल सरकार की लिला में संबलित हुए तो राधा गोविंद ने उन प्रहु का उन संत सिद्ध महापुरुष का उस्सो मनाया तो हम सब को भी उस दिन उन संत को कम से कम इस्मन करना चाहिए उनका चरित पाठ करना चाहिए उनके भाव से भिभावित हो करके प्रहु का विशे शर्षन पूजन करना चाहिए तो सब लोग छे एक्टूबर को सिद्ध श्री कृष्ण दास बाबाजी को अवशे स्मरन करें जै जै श्री राधे शाग